सेक्डों की जान लेने वाली नोट पंडी से पेटी एम का मालिक बन गया अरब पाती नए दिल्ली, पिछले साल 8 नवंबर की रात पीएम मोदी ने कालाधन और भ्राश्टाचार की बात कर 500 और 1000 रुपए के नोट बंद करने की घोशना कर दी थी जिसके बाद देश में आर्थिक भूचाला गया था, पैसे की किलत की वजह से देश से सेक्डों गरीबों की जान चली गई थी लेकिन नोट पंडी का सबसे बड़ा फाइदा पेटी एम को हुआ है पेटी एम ने नोट पंडी के दोरान एकनी ग्रोथ कर ली है कि उनके मालक भी अरब पती हो गए है नोट पंडी से सबसे अधिक फाइदा मोबाइल वोलेट कमपनी पेटी एम को हुआ है इस बार की हुरून की मीरों की लिस्ट में पेटी एम के मालक विजय शेकर ने भी अपना स्थान बना लिया है इनके अलावा इस लिस्ट में एक और नया नाम जुड़ा है जो दिव्यांत तुराखिया है दिव्यांकी 1.2 अरब डॉलर के साथ शहारत के अरब पतियों में से एक बन गए है जो सबसे कम उम्र के अरब पतियों में से एक है हाल ही में हुरून ग्लोबाल रिचलिस्ट इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक रिलाएंस इंडिस्ट्रीज लिमिटेड के मालक मुकेश अमबानी अभी भी देश के सबसे अमीर शक्स है हुरून के अनुसार मुकेश अमबानी के पास 1,75,400 करोड रुपए की संपति है जहां देश के अरब पतियों में मुकेश अमबानी पहले नमबर है वहीं दूसरी और दुनिया भर में उनका 28 वा नमबर है हुरून की भारती अरब पतियों की इस लिस्ट में कुल 132 लोग शामिल है इस लिस्ट में दूसरे नमबर पर एक लाख एक हजार करोड रुपए की संपति के साथ एसपी हिंदु जाएंट फैमली है जबकी 99,000 करोड रुपए की संपति के साथ तिलीप शांगवी ज़स्ट में तीसरे नमबर पर है वहीं पलजी मिस्तरी चोथे नमबर पर है जिनकी कुल संपति 82,700 करोड रुपे है इस लश्ट में 5 वास थानك 81,200 करोड रुपए की संपति के साथ दुनिया के सबसे बड़ी स्टील निर्माता लक्षमी एन मितल का है एक रिपोर्ट के अनुसार नोटपंदी की वजह से भारत ने इस बार 11 अरब पती खो दिये हैं नोटपंदी से काफी लोगों को नुकसान भी हुए हैं जिसकी वजह से भी अमीरों की लिस्ट पहले से छोटी हुई है E-commerce Company Flipkart के सचन बंसल और बिन्नी बंसल पर भी नोटपंदी की मार पड़ी है जिसकी वह से वह दोनों अमीरों की लिस्ट से बाहर हो गए हैं